प्यारे दोस्तों, सादर अभिवादन। आज बात करते हैं टीम भाजपा और टीम राव की। एक आम चर्चा है कि भाजपा और टीम राव के बीच विश्वास का संकट बढ़ रहा है। एक अहम सवाल पूछा जा रहा है कि राव बिरेंद्र सिंह की स्मृति में गुरुग्राम में हुए डाक टिकट विमोचन समारोह से हरियाणा के गुरुग्राम में रह रहे भाजपाई दूर क्यों रहे। तकनीकी रूप से देखें तो टीम भाजपा और टीम rao inderjit अलग नहीं हैं। राव भी भाजपा सांसद होने के कारण ही केंद्रीय मंत्री हैं, मगर ज़मीनी हकीकत को देखें तो कांग्रेस से भाजपा में आने के कई वर्षों बाद भी rao inderjit singh के सिपाही और भाजपा के कार्यकर्ता घी खिचड़ी नहीं हो पाए हैं। कल 20 फरवरी को rao inderjit singh के पिता व पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय राव बीरेंद्र की स्मृति में गुरुग्राम में हुए डाक टिकट विमोचन समारोह में भी ऐसा ही दृश्य देखने को मिला। इस आयोजन को लेकर यह सवाल पूछा जा रहा है कि भाजपा की गुरुग्राम इकाई व गुरुग्राम में रहने वाले वरिष्ठ भाजपाई कार्यक्रम से दूर क्यों रहे। कल के कार्यक्रम का अगर कोई निष्कर्ष जनता के बीच पहुंच रहा है तो यही कि केंद्रीय मंत्री rao inderjit singh और भाजपाइयों के बीच विश्वास का संकट कम होने की बजाय लगातार बढ़ता जा रहा है। आज इसी का उत्तर तलाशने की कोशिश करते हैं। राजनीतिक समीक्षकों की माने तो यह स्थिति एक दिन में पैदा नहीं हुई है। समारोह में बतौर मुख्य अतिथि आमंत्रित किए गए उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भले ही बीमारी की वजह से कल नहीं पहुंच पाए, मगर ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो उनके नए आने को भी राजनीतिक चश्मे से देख रहे हैं। यह सच है कि कुछ समय से राव ने अपने तेवर नरम कर लिए हैं और वह अब मोदी सरकार के साथ साथ मनोहर सरकार की भी खुलकर तारीफ कर रहे हैं। मगर इस बात की गहराई में जाने की ज़रूरत है कि भाजपा के प्रदेशाध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ से लेकर गुरुग्राम जिला प्रधान गार्गी कक्कड़ तक भाजपा की पूरी टीम कार्यक्रम में क्यों नहीं पहुंच पाई। कल के कार्यक्रम को लेकर छन छन कर बाहर आ रही बातें राव और भाजपा के बीच तालमेल लंबा खींचने के संकेत नहीं दे रही है। सूत्रों की माने तो राव खेमे की ओर से भी गुरुग्राम भाजपा के नेताओं को कोई सही ढंग से बुलावा नहीं भेजा गया। अगर राव भाजपा की स्थानीय टीम, सत्ता के मुखिया मनोहर और संगठन के मुखिया ओम प्रकाश धनखड़ से तालमेल करके यह कार्यक्रम आयोजित करते तो परिणाम इससे भी सुखद हो सकते थे। लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि इस कार्यक्रम के जरिए राव अपने समर्थकों की और खुद की ठसक दिखाना चाहते थे। इसी कारण भाजपा संगठन की बजाय अपनों को बागडोर सौंपी गई। उन अपनों को भरोसा था कि एम्बियंस आइलैंड स्थित ए डॉट एक्सपीरियंस हॉल में बिना बुलाए भी भीड़ ज़रूरत से अधिक एकत्रित हो जाएगी, मगर ऐसा सोचना गलत साबित हुआ। गुरुग्राम में जिस जगह यह कार्यक्रम था वहां पर आम लोगों की पहुंच उतनी सुगम नहीं थी जितनी रेवाड़ी या गुरुग्राम के किसी देहाती क्षेत्र में होती। खैर, अब टीम भाजपा और टीम राव के बीच बनी खाई पर बात करते हैं। सवाल उठता है कि क्या राव भाजपा से जाना चाहते हैं?
इसका जवाब यह है कि राव ऐसा कतई नहीं चाहते, मगर वह अपनी बेटी आरती राव के राजनीतिक भविष्य को लेकर आर पार के मूड में अवश्य हैं। अगर भाजपा ने राव के साथ बेटी आरती राव के चुनावी भविष्य की गारंटी ली तो फिर राव पार्टी के साथ ही कदम ताल करेंगे, और अगर कहीं ऐसा नहीं हुआ तो राव को भी भाजपा से कोई मोह नहीं रहेगा। इधर भाजपा खेमा भी सतर्क है। ये बातें अभी से हवा में तैरने लगी हैं कि लोकसभा चुनाव पहले होने की स्थिति में राव पहले खुद लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहेंगे और बाद में विधानसभा चुनाव के समय बेटी आरती राव के लिए विधानसभा की टिकट मांगेंगे। हालांकि अमित शाह पिछले दिनों हरियाणा में लोकसभा व विधानसभा चुनाव एक साथ होने की बात कह चुके हैं, मगर अभी ये बात बहुत से लोगों के गले नहीं उतर रही है। साथ चुनाव होने की स्थिति में भी राव अपने व बेटी के लिए बड़ी व छोटी पंचायत की टिकट चाहेंगे। बहरहाल ऐसा नहीं लग रहा कि मन की बात करने वाले, मेरा मतलब मोदी, राव के मन की नहीं समझते होंगे। ऐसा असंभव है। ऐसी स्थिति में अगर ये कहा जाए कि दो ताकतवर गुजरातियों के हाथ में ही हरियाणा के इस कद्दावर नेता का भविष्य है, मोदी और शाह मेहरबान हुए तो ठीक, अन्यथा राव की राह। मैं भी आज डॉट डॉट करके इसे छोड़ रहा हूँ। आज हम भी इस जिज्ञासा को अनुत्तरित छोड़ देते हैं। वैसे चलते चलते एक बात बता दें कि भाजपा का प्रदेश व जिला नेतृत्व तालमेल तोड़ने के पक्ष में नहीं बल्कि जोड़ने के पक्ष में है, मगर उन्हें rao inderjit singh के प्रबंधकों की नीतियाँ चुभती है। राव जितनी जल्दी अपने व अपने समर्थकों को भाजपा के साथ घी खिचड़ी कर लेंगे उतना ही उनके लिए अच्छा रहेगा। और अगर राव कुछ और सोच बैठे हैं तो समय इसका जवाब देगा। फिलहाल मुझे नहीं लगता कि राव भाजपा को आंख दिखाएंगे। धन्यवाद।